देखिए आज जिस कंपनी के बारे में हम बात करने वाले हैं, सिर्फ आठ सौ बयासी करोड़ का मार्केट कैप है इसका, आठ रुपये बयासी पैसे इसका करंट प्राइस और बीस का पी है, सस्ता है। बुक वैल्यू एक रुपये तेईस पैसे की और इतनी छोटी कंपनी होने के बावजूद भी ये जो है एक डिविडेंड भी देती है। छत्तीस आर ओ ई और आर ओ सी है अड़तीस का, बहुत शानदार। बात करें देखिए कॉन्ज और प्रोज की कंपनी के, तो कॉन्ज में हम देखेंगे तो सिर्फ बुक वैल्यू से सात गुना ऊपर ट्रेड कर रही है, तो ये हो जाता है क्योंकि अच्छे प्रॉफिट कंपनी करती है तो ये हो जाता है, इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। लेकिन देखिए प्रोज देखें तो कितने सारे इसके फेवर में हैं। इसने अपना जो है डेप्ट रिड्यूस किया है, एक गुड क्वार्टर ये कंपनी दे सकती है। और सी ए जी आर देखिए पिछले पाँच सालों से अस्सी परसेंट का और डिविडेंड पे आउट अट्ठावन परसेंट का कंपनी ने बनाया हुआ है। अगर कंपनी की हम सेल्स की बात करें तो देखिए सेल्स देखते हैं तो एक सौ सोलह से लेके छह सौ उन्नीस करोड़ हो गई है। सिर्फ दो हज़ार सोलह में एक सौ सोलह थी और अब छह सौ उन्नीस करोड़ हो गई है, तो बहुत शानदार, बहुत स्पीड से सेल्स बढ़ी है हमारी। और अगर प्रॉफिट देखेंगे तो प्रॉफिट भी जहां एक करोड़ के दो हज़ार सोलह में हुए थे, ये अब हो गए हैं तैंतालीस करोड़ के, तैंतालीस गुना हो गए हैं दो हज़ार सोलह से अभी तक, सिर्फ छः सालों में। और अगर देखिए हम बात करें कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ की तो सैंतालीस परसेंट से बढ़ रही है। प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो तीन सौ दस परसेंट से। इस साल सी ए जी आर कम रहा है क्योंकि शेयर का प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ गया था तो प्रॉफिट बुकिंग आई और माइनस में तेरह तैंतीस परसेंट है। इक्विटी पर रिटर्न देखें तो सैंतीस परसेंट का बना हुआ है, बहुत शानदार। रिजर्व देखें कंपनी के पास, देखिए रिजर्व भी हैं, तेईस करोड़ के रिजर्व हैं, इकतालीस करोड़ का कर्जा है, लेकिन आठ सौ करोड़ की कंपनी है तो इकतालीस करोड़ का कर्जा कोई मायने नहीं रखता है। साथ ही साथ इसमें प्रमोटर्स अपने जो है स्टेक बढ़ाए जा रहे हैं। और अगर बात करें हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो पब्लिक के पास और प्रमोटर्स के पास दोनों के पास लगभग फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। लेकिन अभी जो क्वार्टर थ्री आएगा उसमें ये आपको देखने को मिलेगी बढ़ी हुई, क्योंकि अभी ये स्टेक बढ़ा रहे हैं प्रमोटर्स अपना। देखा अगर हम कामकाज देखें तो देखिए ये जो है जो बासमती राइस होता है, प्रीमियम बासमती राइस, उसमें फोकस करती है ये, और साथ ही साथ ग्रेन में और बहुत सारी चीज़ें हैं, गेहूं वगैरह सारा एग्रो प्रोडक्ट सारे के सारे ये काम करती है। और रॉक साल्ट में भी ये काम करती है हमारी कंपनी, जिसका ब्रांड नाम है मिष्ठान। अभी अगर इसका हम मार्केट देखें तो सिर्फ इंडिया में है, लेकिन ये जो है बाहर विदेशों में भी अपना कामकाज को आप बढ़ाने की सोच रहे हैं। साथ ही साथ इसके पास जो है ऑटोमेटिक स्टोर्स हैं जो इंडिया में अभी किसी के पास नहीं है, सिर्फ अभी विदेशों में चलता है। कंपनी का नाम है मिष्ठान फूड लिमिटेड। और दोस्तों कोई भी देखिए ख़रीदने या बेचने की सलाह नहीं है, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए था। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।